दोस्तों नमस्कार। कुछ समय पहले एक वीडियो में परीक्षा खबरी के नीचे कुछ छात्रों ने लगातार दो तीन दिन मैसेज किया था कि क्या सर पीसीएस मार्च में होगा। मैंने उसका खंडन किया था और व्हाट्सएप पे भी काफ़ी लोगों ने पूछा था, लेकिन मुझे ये लगा था कि कहाँ से ये प्रश्न आ रहा है कि मार्च में एग्ज़ाम हो जाएगा, मार्च में एग्ज़ाम हो जाएगा। ऐसा तो होना नहीं चाहिए क्योंकि मई या जून में जून में ही ये परीक्षा पड़ती यूपीएससी के साथ। लेकिन जो सूचना मिल रही है इस संदर्भ मैंने मैसेज भी किया एक टे, टेलीग्राम ग्रुप पे कि वर्तमान चेयरमैन महोदय जो हैं इनका एक प्लान है, वो ये है कि एक ही वर्ष में कोई परीक्षा UPPCS की होगी, उसी वर्ष उसका फाइनल रिजल्ट आ जाएगा। इसके लिए जनवरी में नोटिफिकेशन, मार्च या अप्रैल में इसका प्रीलिम्स, जून या जुलाई में मेंस, और उसके बाद दिसंबर के पहले पहले आपका फाइनल रिजल्ट इंटरव्यू करा करके ये प्लान है। आपको मैं बता दूँ 2022 का जो पीसीएस का एग्ज़ाम हुआ इसके लिए भी 15 तारीख 15 दिसंबर एक लक्ष्य घोष नियत किया गया था, लेकिन इतना समय कम था आपके मेंस एग्ज़ाम के बाद और दिसंबर लास्ट के पहले तक कि ये नहीं हो पाएगा, क्योंकि अभी 10 दिन की छुट्टी भी रहेगी, ठीक है, और तमाम काम है, पीसीएस जे भी आ गया है, संसाधन कम है, वर्क फोर्स इतना नहीं है। लेकिन अगले वर्ष अर्थात 2023 की परीक्षा संभव हो सकती है, उसमें ये सारी चीज़ें हो जाएंगी, संभव हो सकती हैं, क्या हो जाएंगी, वो आपका रिज़ल्ट दिसंबर के पहले दे देंगे। जनवरी में नोटिफिकेशन आ सकती है, लेकिन आने में एक बाधा ये है कि वैकल्पिक विषय से संबंधित अभी तक निर्णय नहीं हो पाया है, तो कैबिनेट अभी तक उसको पास नहीं, पारित नहीं कर पाई है, हस्ताक्षर नहीं कर पाई है, जिस कारण से मे बी लेट हो जाए थोड़ा सा। नहीं तो अगर जनवरी में नोटिफिकेशन आ जाता है तो फिर वही मान के चलिए कि मार्च या अप्रैल में आपका परीक्षा हो जाएगा। डिपेंड करता है कि वैकल्पिक विषय से संबंधित निर्णय वो जल्द से जल्द ले लिया जाए। अब आप ये पूछ रहे होंगे, सोच रहे होंगे कि वैकल्पिक विषय हटेगा या नहीं हटेगा। तो वैकल्पिक विषय हटने की जो प्रक्रिया होती है, जो अधिकारी वर्ग की तरफ से होती, कार्मिक की तरफ से होती, आयोग की तरफ से हुई थी वो तो आपको पता ही है। कार्मिक की तरफ से जो प्रक्रियाएं थी वो संपन्न हो चुकी हैं। इस स्थिति में जिस तरह के प्रस्ताव इस तरह के प्रस्ताव जब भी जाते हैं कैबिनेट के पास, तो लगभग लगभग ये तय रहता है 99% कि वैकल्पिक विषय से संबंधित जो निर्णय है वो ले लिया जाएगा। या फिर कोई भी इस तरह का प्रस्ताव जाता है किसी विभाग से बन करके सचिव का अप्रूवल के बाद, उस पर काफ़ी अध्ययन के बाद ये सब चीज़ें भेजी जाती हैं। इतना आसान नहीं होता है जिस तरह से हम लोग कह रहे हैं, इतना आसान नहीं होता है। काफ़ी कुछ उसमें लीगल होता है, वित्तीय होता है, बहुत सारी चीज़ें देखी जाती हैं, फिर इसको अप्रूवल किया जाता है। किसके लिए संस्तुति की जाती है कि कैबिनेट इसको हस्ताक्षर करे इस पर। तो उस स्तर तक पहुँच गया है तो ये मान के चल सकते हैं कि वैकल्पिक विषय हट जाएगा। लेकिन लेट लतीफ़ी ना हो, बस यही एक कंडीशन है कि बहुत ज़्यादा लेट ना हो, बहुत ज़्यादा देरी ना हो इसमें। उम्मीद है बहुत देर नहीं होगी और समय से ये काम हो जाएगा। तो थोड़ा सा इंतज़ार करना ही पड़ेगा। जो लोग सोच रहे हैं कि वैकल्पिक विषय पढ़ें या ना पढ़ें, पहले भी मैंने कहा है, अभी भी कह रहा हूँ कि बाकी सब चीज़ें अभी पढ़िए। वैकल्पिक विषय के लिए पर्याप्त समय आपको रहेगा, केवल वैकल्पिक विषय ही तो नहीं पढ़ेंगे आप। तो जैसे इतना दिन इंतज़ार किया वैसे उतना दिन और। अगर यूपीएससी या फिर अन्य जो स्टेट पीएससीज हैं उनके लिए वैकल्पिक विषय पढ़ना चाहते, अगर वो परीक्षाएँ देते हैं तो बिल्कुल वैकल्पिक विषय पढ़िए, तब रोकने का कोई सवाल नहीं उठता। लेकिन सिर्फ यूपी के परीक्षा अर्थात UPPCS ही देना चाहते हैं तो कुछ दिन रुक सकते हैं, या फिर वैकल्पिक विषय के वो पोर्शन जो आपके जीएस के लिए भी उतने ही लाभदायक हैं, ज़रूरी हैं या कॉमन हैं, उनको आप पढ़िए। ठीक है, तो ये आपको स्पष्टीकरण बहुत सारे सवालों के आपके जवाब जो मैं देना चाहता था। मुझे भी पहले तो आश्चर्य हुआ था कि मार्च में कैसे एग्ज़ाम हो सकता है, लेकिन ये पूरी प्रक्रिया के बारे में पता चला कि ये इसलिए ऐसा करना चाहते हैं कि एक ही एक वर्षीय कार्यक्रम अब ये लागू करने जा रहे हैं आयोग में, जिस वर्ष परीक्षा होगी उसी वर्ष रिजल्ट देने की। तो अब ये भविष्य बताएगा कि इसमें कितने कामयाब हो सकते हैं। पहले अप्लाई तो करें, अप्लाई करना तो उनका काम है। फ़िलहाल जो ये सूचना आ रही थी मार्च अप्रैल वाली, इस पर ये मैं बात अपनी रख रहा हूँ जो मुझे मालूम है। बाकी देखते हैं क्या होता है। वैकल्पिक विषय संबंधित जो भी जानकारी आएगी सबसे पहले आप लोगों को मैं बता दूंगा यहाँ पे। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद।